नमस्कार में पंडित नरेंदर पाधिया लाइव हिंदुस्तान की जोतिश ये कारिकरम में आप सब का बहुत बहुत स्वागर करता हूं सबसे पहले अर्बुक 18 मार्च 2022 के ग्राइस दिलेगा राहुमेश राशी ने चंद्रमा कन्या राशी के तुप्रिस तुला राशी के शुक्रमंगल शनी मकर राशी में कुमर राशी में गुरु और बुद्ध मीन राशी में सुर्व रहों की स्थिति पहले से बहतर गहीं जाएगे मेश राशी शत्रू पर भारी पड़ेगा बुद्ध्यान की प्राप्ति होगी रुका हुआ कारी चल पड़ेगा स्वास्त नरम गरम बना रहेगा प्रेम और संतान के स्थिति अच्छी लेगे हरी बस्तू का दान करें अच्छा होगा प्रिशब राशी बहनाओं में बहके कोई नेड़ा मत लीजेगा अधर्वाइस नुकसान संभव है बच्चों के सिहत में ध्यान में प्रेम में तू तू में में स्वास्त करीब-करीब ठीक में हरी बस्तू पास रखे स्वास्त पहले से बहतर प्रेम और संतान की इस्थती करीब-करीब ठीक रहेगा कलह से बचें हरी में सुपास रखें करकरश, स्वास्त पहले से बहतर, घोर पाराक्रमी बने रहेंगे, आप तो रखिया गया पाराक्रम आपको सफलता के तरफ ले जाएगा, व्योसाइक सफलता का योग बनता है, प्रेम और संदान की इस्थती थोड़ा मध्यम चल नहीं है, लाल बस्तू पास रखे, सेंग राश, जवान अनियंत्रित ना करें और पूझी का निवेश अभी ना करें, धन में ब्रधी होगी, स्वास्त पहले से बहतर, प्रेम और व्यापार के स्थती अच्छी है, सुरे को जल देते रहें, कन्याराश, सितारों की तरह चमकते हुए दिखाई पड़ रहें, आकरश्ण के केंद्र बने रहेंगे, जिस्चिश की जरुमेत होगी, उसकी उपलब्धिताब होगी, स्वास्त पहले से बहतर, प्रेम में थोड़ा तू-तू मैमें संभव है, व्यापारिक द्रश्टिक मो शुब होगा, ब्रश्टिक रश्य, आयमें आशातीत, ब्रधि, शुब समचार की प्राप्ती, रुगा हुए धन वापस मिलेगा, स्वास्त अच्छा है, प्रेम की इस्थिती अच्छी है, व्यापार बहुत अच्छा है, पिली बस्तु पास रखे, धनुरश्य, शासन सत् याथ्रा में लाग होगा, रुका हुआ कारी चल पड़ेगा, स्वास्त पहले से पहतर, प्रेम की इस्थिती बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाके चल रही है, और संतान अग्या के पालन कर रही है, व्यापार आपका अच्छा दिख रहा है, हरी बस्तु पास रखे, कुंगदा जीवन साथे का सानिद ही मिलेगा, रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे, प्रेम का साथ होगा, बेवसाइक सफलता मिलेगा, सब कुछ बहुत बढ़ियां दिखाई पड़ता है, हर आचारा किसी मवेशी को खिलाना आपके लिए शुक्र, नौसा